यहां पर मैं जो कोई भी कंटेंट शेयर करती हूं और सारा का सारा डिवाइन के चैनल लिंग्स के दूरू उनके गाइडेंस के अंडर और मेरे पॉर्सनल एक्सपेरियंस से जो है शेयर करती हूं तो फिर उन्हें DM के साथ एक extraordinary connection फील होता है इसमें आप आपके DM के एमोशन फील करते हो उनके फील करते हो उन्हें इस वक्त कैसा फील हो रहा है अच्छा या बूरा ये फील कर पाते हो उसके साथ ही साथ उनकी missing energy उनके sexual thoughts जो है आप फील करते हो आप पिक करते हो तो यूनो बहुत सारे DM होते है जो अपने divine feminine के तरफ जो है physically बहुत जादा attracted होते है sexually वो उनके तरफ जो है बहुत जादा attracted होते है क्योंकि divine masculine को इस journey के starting में उनका divine feminine के साथ क्या connection है इस बात की जो है उनके कुछ भी clarity नहीं होते है उन्हें divine feminine के तरफ सिर्फ और सिर्फ एक physical attraction की feeling आ दी है उन्हें लगता है कि मैं इनके तरफ जो है इतना जादा attracted क्यों हो रहा हूँ और हो इस बात को जो है समझ नहीं पाद है so divine masculine जो है जब कभी भी divine feminine के साथ उन्हों बात करने की कोशिश करते है specifically starting के phases में जब तक divine feminine से अपने ऊपर अच्छे से work नहीं कर रही होती है और उन्हें इस connection को लेकर emotional feelings आना start नहीं होती है तो फिर divine masculine आदे है divine feminine के तरफ और उन्हें physically intimate होने के लिए कहते है या फिर phone sex कहने के लिए कहते है या फिर sexting करने के लिए कहते है तो guys जब भी आपके divine masculine जो है आपको contact करें आपके pass आए और आपको इन सारी चीजों की जो है demand करें तो definitely आपको उनकी ये demands पूरी नहीं करनी चाहिए उन्हों अपनी एक boundary set करके जो है आपको divine masculine के साथ जो है behave करना चाहिए क्योंकि definitely divine masculine के चक्राज जब awaken होना start होते है यानि कि heal और cleanse होना divine masculine के चक्राज जब start होते है तो उन्हें इस तरह की sexual feelings आना, sexual thoughts आना और अपने divine feminine के तरफ उनका attraction बढ़ना ये बहुत ही normal चीज़ होती है इसके लिए वो जो है हमेशा जब जब उनको ऐसा feel होता है sexual urge आता है वो आपके तरफ आते है और आपको कहता है कि उनके साथ intimate हो जाए या फिर उनके साथ six talk करें तो इस energy से अगर आप उस वक्त उनकी बात मान लेते हो और ऐसी कोई चीज़ करते हो तो definitely आपकी divine masculine की awakening process में जो है delay हो जाता है जो उनकी उस वक्त suffering होनी होती है जो उनकी realization होना होता है वो उस वक्त हो नहीं पाता है और definitely वो आपकी energy लेकर आगे बढ़ते है और दुबारा से आपसे run कर जाते हैं जो उनकी awakening होती है जो उनके चक्रास heal होने वाले होते हैं cleans होने वाले होते हैं वो उस process में जो है कही न कही delay आजाता है और आपके divine masculine के बीच में दुबारा से separation create हो जाता है और फिर आपके union में जो है बहुत सारा delay आजाता है तो इस तरह की energies guys जो होती है तो इसके लिए आपको हमेशा आपके खुद की you know एक dignity रखनी चाहिए आपके खुद का एक status रखना चाहिए कि आप जो है आपके you know चीजों में compromise नहीं करोगे ये बात जो है आपको उन तक पहुचानी चाहिए सारी की सारी गलती यहाँ पर divine masculine की नहीं होती है कही न कही अगर आप आपके चीजों को compromise कर रहे हो तो वो जो you know masculine energy है वो divine masculine के form में नहीं आएगी और आपको एक divine feminine के तरह जो है कभी treat नहीं कर पाईगी तो make sure कीजे कि जब भी कभी you know ऐसी situation आएगी आपके DM जो है आपको ऐसी चीजों के लिए बोल रहे है तो आप जो है कुछ अपनी boundary state करें आपकी you know self respect को जो है आप priority दें उनसे जो है ऐसी चीजें करने के लिए मना करें और उन्हें अच्छी धरह से समझाए ऐसा नहीं कि आपको उस वक्त जबडा करना चाहिए या over react करना चाहिए यही मेरे आज के podcast का you know topic था I hope की आपको यह podcast जो है अच्छा लगाओ तो चलिए इसकी साथ मैं इसे end करती हूँ बाबाई